हेलो वाइए यूट्यूब फैमली कैसे हैं आप तो आशा करती हूं अच्छी होंगे खुश होंगे और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में शैननशान ब्यूटी पारलर जो कि आपको जिसमें मिलेगा मेकप टिक्स मिलेंगे आपको बहुत अच्छे अच्छे ब बना के जाएंगे तो आपको बहुत अच्छा एक एफैक्ट पड़ेगा आपको अच्छा फीलिंग्स आएगी तो जब भी आपके पास क्लाइन्ट आए तो इस तरह का हैरस्टाइल बनें तो यह बहुत अच्छा ट्रेंडिंग में चल रहा है है तो मैं मैं बता रही थे कि बनाएं को अगर मेरी वीडियो आपको हेरफूल लगे तो पूरा देखें वीडियो को स्किप न करें और देखिए जिस तरह से में हेर स्टाइल को बनाना स्टार्ट कर रहे हैं तो स्टार्टिंग में मैंने क्या किया जो मेरे बाल था पहले तो इनको हेर प्रोटेक्टर से अच्छे से हेर को प्रोटेक कर लिया है और मैंने इनको बहुत टैंगल अच्छे से फ्री कर लिया जितने भी टैंगल से उसमें मैंने अच्छे से फ्री कर लिया है उनको बहुत अच्छे से पॉम किया है बालो को और देखे मेरे पास स्टेटनर है तो यह इसी तरह से मैं जि इतने भी बाले और उसके बात में आप ना जिस तरह से मैं बनाऊंगी आप ऐसे फॉलो करना तो मेरे पास एक करली हैर करने की मशीन है जो कि आपको पास अगर होता है आपको बहुत अच्छी से काम करेगा एक अच्छी हेस्टाइल बनाने में तो देखे मैंने थोड़े-थो निकालके फेस के ऊपर आगे से बना दिया और अब मैं जितने भी घर्ड करूँगी उनको मैं हाफ पॉइंट में करूँगी हाफ पॉइंट में कैसे कर रही हूं आप बिल्कुल देखना ध्यान से देखना स्किप बिल्कुल मत करना क्योंकि छोटी-छोटी जो टीप्स होत है तो आदे बाल मैं जैसे कि बहुत ज़्यादा टाइम लगता है कंच्यूज हो जाते हैं कि कैसे हेर स्टाइल दें यह वाला हेर स्टाइल आपना लेंगे पर भी दे सकते हैं और जब आपके बाल मतलब आपको लुक किस तरह का हो कि आपको साड़ी में भी पला अगर खुला है मतलब हाथ पे ले करना है तो उसके उपर वीडियो सूट करूंगी तो फ्रेंट्स देखिए और फिलाल इसको फॉलो करिए जिस तरह से मैं कर रही हूं और केरफुल करना क्योंकि यह मशीन होती है बहुत देखिए प्रैक्टिस के तोर पर ही हम इससे काम कर सकते हैं और जो मतलब इसका बहु को कर लिया है बहुत अच्छा लुक रेडी होके आएगा आप देखना अभी फिलाल बने रहना प्लॉट में और मैं भी करते हूं क्योंकि देखिए एक्स्पिरेंस कितना भी हो बट चूक होने में टाइम लगता तो इसलिए मैं भी बहुत करते हूं और जब करना सुरू कर सब्सक्राइब कर लिया है अभी हमने क्या करना है इसी तरीके से रिस्टाइल कंप्लेट नहीं करना है आगे का प्रसेजर क्या होगा जितने भी बाल मैंने कर्ल किया है इनको न अपने फिंगर की हेल्प से उनको न मतलब खोल दीजिए जितने भी कर्ल करें अगर आप इसे करना पसंद करते हैं तो हासी बढ़ना एक मोटा वाला कॉम आता है उससे भी कर सकते हैं बट मुझे तो हासी पसंद आता है तो मैं हासी कर देती हूं क्योंकि मेरा इतना स्पीट के साम होता है पालर के अंदर जब तैयार होने आते तो मैं कुछ चीज़ें हासी कर लेती हूं और उससे भी बहुत अच्छा एक लुक रेडी हो जाता है तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है और ऐसा लग रहा है कि इसको कहते हैं अच्छा वाला करना ना कि जो वह एक र प्रंट से बनाना सुरू करा और देखिए यह बिल्कुल एर के पास से होते वे उपर से हम छोटे छोटा रोल करके कम्प्लीट करेंगे है स्टाइल को और देखिए थोड़ा थोड़ा लेते रहेंगे और कर्ल करते रहेंगे थोड़ा थोड़ा लेते रहेंगे कर्ल करते र रोल करना है और घुमाकर बालो को को एक रोलिंग वाला लुग दे देडेना है जिस तरह से मैं कर रहि हूं आप देख अपियले गड़ा चैरे वीडियो में और प्रैक्चिस करते ना है जिधना करेंगा उसका रिजल्ट इक बहुत सुंधर आता है जैसे कि मैं और ते मैंने क्या लगी हो जाता है तो टेक्षि हाना मैंने वाजाते हैं अच्छा लूक्त कर लें हाए खाल कları किता लुक्ता हो जाता हुँ है तो एक अच्छा ही होरा हैं में थोड़ा से वीडियो मैंने स्टॉप कर दिया तो अब क्या करना है दिखे अब यह तो हमारे स्टाइल कंप्लीट हो गया बट इसको और सुन्दर करने के लिए हमने क्या करना है जिसे बहुत प्यारे प्यारे आजकल एक से पिंट चल रहे हैं और यह मेरे पास सिल्वर कलर अब आपने देखे भी होंगे एस टाइल में मेरे पास ही रखा रहता है तो मैं लगा देती हूं को इससे क्या होगा ना बहुत अच्छा लुक रिडियो जाता है बहुत अच्छा ना बालों में जब देखते हैं तो यह सुन्दर लगता है तो मैंने बस मेरे पास चोटे- लगासे होँ तो देखे मैंने तो एक बहुत अच्छी आसानी हेरश्ट्याइल आपको बना के दिखाए है जो कि하는 बहुत अच्छे से अगर बनाएंगे देखक्ट वीडियो सीख जाएंगे तो दीखिया मैंने तो इस तरह से रेडी कर दिया अपने हेर स्टाइल आप बताइए आपको कैसा लगा और उमीद करते हूं कि आपको यह हेर स्टाइल अच्छा लगा होगा और हेर फूल भी होगा आपको इसे बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी विल्कुल भी बीडियू को स्किप नहीं किया और मेरा कood जरूरत ओizen कि आपके लिए जितना हिर फूल होगा मैंने वह यूजड किया अब मैंने क्या आक्प ये ताकि टैंगड परी नहीं हो जाएं क्योंकि जादे टाइम के लिए था लांग लास्टिक नहीं रह पाता तो आप क्या होगा आप अच्छे सेना बारा गंटे दस गंटे तक जैसे भी आप इंचॉय कर सकते आपके बाल विल्कुल टैंगल फ्री नहीं होगे आपका हेर स्टाइल जैसे बनाओगे आप वैसे ही बना रहेगा और यह देखे मैंने जो फ्लिप्स निकाली थी वह बहुत लुक आया और आप बताएगा कि यह फेस पर कैसी लगे मैंने दोनों साइट से फ्लिप्स नहीं निकाले आपका अप्शन है कि आप दोनों साइट से भी निकाल सकते हैं क्योंकि अगर आप पूरा कंप्लीट लुक आप अपने फेस के अकोर्डिंग करना चाहते हैं क्योंक अपने फेस पर कैसा लग रहा है आप बताएगा कॉमेंट करके मुझे और अगर आपके लिए वीडियो है तो प्लीस अपने जितने भी आपके जान पैचान वाले जिनको आप चाहते हैं कि यह इस तरह का हेस्टाइल बनाएं उनको सपोर्ट करना चाहते तो शेयर कर दीज और फ्रेंट्स आज कर ब्लॉग यहीं पर अंड करती हूं आशा करती हूं आपको पसंद आया होगा सो फ्रेंट्स बबाई थैंक्यू सो मच मेरी वीडियो को लास्त तक देखने के लिए और मिलते हैं आपसे नए ब्लॉग में बबाई यूट्यूब फैंबली